घटना दस अगस्त की है बढ़कागाओं में एक युगती को रात में एक युगती को कान पकड़ कर उठक पैठक कराया गया और पीता गया इस घटना के दस दिन बाद स्थानिय विधाय अंबा प्रसाद पीडिता युगती और उसके परिवार वालों से मिली और मुस्लिम सम उदाय से राखी बंदवाया विधायक अंबा प्रसाद द्वारा दोनों पक्षों के बीच समझोता कराने के बाद एक प्रेस नोट जारी किया गया है अंबा प्रसाद ने कहा कि कुछ लोग गाउं का माहौल खराब करने का प्रयास कर रहे हैं दूर दूर से कई संविठों के लोग आकर इस विवाद को साम प्रदायकता का रंग देकर हमारे गाउं समाच का माहौल को खराब करने का प्रयास कर रहे हैं उन्होंने बताया कि पीडिता की माने कहा कि जिद लोगों ने मेरी बेटी को प्रतारित कर इस तरह का क्रित्त किया है उनको जल्द से जल्द से मिली मामले में गिरफतारियां हुई है अन्य आरोपियों की खोच जारी है गाउं के मुस्लिन भाई उन्हें पीड़ित पक्चीव परिवार से राखी बतवाई और उसकी रक्षा करने का वचन दिया देश और गाउं एक संयुक्त परिवार है किसी के द्वारा फूटना प करते हुए दोनों बेट्यों को जबरन खीच और ले गए वहां मुस्लिम ढर्म कपनाने का दबाव दिया गया का साथ इसाथ धर्म तीन और पंचायत समिती सदस्य शबनम परवीन के पती मुहम्मद इर्फान के साथ साथ अन्य सामाजिक लोगों के पास इसकी शिकायद की इसकी सूचना पाकर रात्री में आए लोगों ने पुना मेरी बेटियों को बुलाकर मारपीट की हां मिलक तरह से मिल रहा था और अभी मिल रहा हो जो मेरे पराना मुख्या थे वह बहुत अच्छा से मेरा साथ रहें कि अज़े हैं भाईवान के धरे रह रहते कोई भेदवाव नहीं था आपके कहने का मुताविए यहां के लोगों से सबसे अच्छी बहवार रखते हैं और सब लोग अच्छे से आपको सपोर्ट करते हैं बाकि जो छे लोग हैं उनलोग को गिरवतारी हो यही आपकी माने करतब होगा कि जहां भी दोसी छुपा हुआ है उसकी खबर परशासन को चुप से आप दें ताके दोसी सलाफों के अंदर चला जाए और मैं प्रित परिवार से यह अपने तरफ से आसवासन देता हूं और वाड़ा भी करता हूं कि आज की दिन से आपका कुछ होने जाने को नहीं है ना कोई आपका कुछ बिगार सकता है ना आपके खिलाफ कोई ताना जनी कर सकता है इसकी पूरी जिम्मेदारी हम पर है चुके गाउं का मैं सची हूं और आप लोग के बीच ही रहा हूं और आप हमारे बीच कैसे थे आप लोगों को कैसे हमने रखा है अगर किसी जैसे तरह कोई शिकायत हो इस समाज से तो किसी के दबावे में मैत आयो अब ही ऊटके भूलिर कहां पहले इसा किया लोग फिर दोबरह किया है ऐसा आगर कोई बात है ऐसी कोई बात है तो सभी समय के सामने रखे मैं तो हम समाज पर भरोसा है नहीं कि इस इतना हम लोग की हैं आप बहुत उदास हैं आज से उदासी इसको खतम कीजिए आपके साथ हैं अच्छे से खाना बनाईए खाईए पीए रहिए और जैसे पहले सुमन जैसे चलते थे बाहर निकलना आना जाना अगल बगल में जुजाते थे आना जाना भी उकरो उससे को करता हूं या आप लोगों को यह भरोसा दिलाता हूं कि यह जो हम मुस्लिम समाज के उपर कलंक हुआ है कलंकित हुए हैं जो इनको भाका करके अज दिल्ली की मीडिया पतना की मीडिया बात को बढ़ा करके लिख करके देख करके इनसे पढ़वाया भी गया है यहां तकी र तरह का धर्म परिवर्तन गो मांस या किसी तरह की बात नहीं थी कुछ हवा उड़ी जिसमें कुछ लोग आए और हवा में ये घटना घट गी मैं इनका घोर निंदा करता हूं या और हमारे तरफ से विधायक महद्या को भ्यास्वासन देता हूं कि घटना जो घटी वो खतम होगे और इनकी सहमती से कल हम लोग तीन बजे सिर्मा से पीस कमीटी उठेंगे और शान्ती मार्च निकालेंगे जो हमारी किरन देवी की अधेक्षता में भी होगी अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले